जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी का Nokari Khabar डॉट कॉम के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे डाक विभाग जीडीएस भर्ती रिजल्ट 2023 को लेकर आ रहा एक लेटेस्ट अपडेट। इसके अंदर तीन से चार बड़ी बड़ी अपडेट शामिल हैं। सभी अपडेट, सभी जानकारी आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। मुझे पता है कि आज के दिन आप लोग अपने अपने रिजल्ट का बेसब्री से इंतज़ार कर रहे थे, लेकिन कहीं ना कहीं अभी आपको और इंतज़ार करना पड़ेगा, क्योंकि आज आपका रिजल्ट किसी भी हालत में जारी नहीं होने वाला। ऑफिशियल बहुत ही बड़ा जवाब अपडेट आ चुका है ऑफिशियल कर्मचारियों के द्वारा, और उन्होंने जानकारी दी है कि उनको पता लग चुका है कि बच्चे अपने रिजल्ट को लेकर बहुत ज़्यादा जो है तो परेशान है, क्योंकि उनके नोटिफिकेशन में 6 मार्च की डेट दी गई थी, इसलिए उन्होंने कुछ अपडेट आपके लिए जारी करी है। इसके बारे में आपको आगे जानकारी देंगे। रिजल्ट डेट में बदलाव कर दिया है, साथ में और भी दो तीन छोटे बड़े अपडेट दिए हैं, बदलाव किए हैं, इसके बारे में आपको बताएंगे। साथ में आपको ये भी दिखाएंगे कि ट्विटर के ऊपर इंडिया पोस्ट ऑफिस का ऑफिशियल जवाब क्या आया है और ऑफिशियल जो बड़ा अपडेट है वो हमको कहाँ से मिला है। तो सबसे पहले इसका जवाब देते हैं कि ऑफिशियल जो अपडेट है वो कहाँ से मिला। तो आपको बता दें कि डिपार्टमेंट के हेड के द्वारा एक वीडियो पोस्ट करी गई है और उस वीडियो में साफ-साफ ये बताया गया है कि आज के दिन आपका रिजल्ट जारी नहीं किया जाएगा। होली के बाद 10 तारीख से लेकर आपके रिजल्ट आने शुरू होंगे। वो 10 मार्च भी हो सकता है, 11 मार्च भी हो सकता है, 12 और 13 मार्च भी हो सकता है। रिजल्ट आने शुरू होंगे से मतलब ये है कि इस बार आपको सभी सर्कल्स का रिजल्ट एक साथ देखने को नहीं मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, इस बार आपको सभी सर्कल्स का रिजल्ट अलग-अलग देखने को मिलेगा। कहीं ना कहीं जो इनका सॉफ्टवेयर है जो कि रिजल्ट बनाने वाला है वो इस बार एक साथ रिजल्ट रेडी करने में सक्षम नहीं है। और उसकी वजह यह भी है कि ये लोग चाहते हैं कि इस बार पिछली बार के मुताबिक कोई भी गड़बड़ी ना हो। इसमें यह भी हो सकता है कि ये एक ही मेरिट को जारी करना चाहते हैं जो कि 100% सही हो, या उसके बाद इनको अलग-अलग मेरिट जारी करनी ही पड़ेगी। कितनी भी कोशिश कर लें, कम से कम 4 या 5 मेरिट लानी ही पड़ेंगी, क्योंकि अगर किसी का नाम आ भी जाता है और वो डॉक्यूमेंट में फेल होता है तो उसको बाहर करेंगे तो उसकी जगह में किसी न किसी को लेना होगा, या फिर किसी ने गलत जानकारी दी है या फिर कोई जाए ही ना डीवी के लिए तो उसको बाहर करके इनको किसी न किसी दूसरे को मौका देना ही होगा। तो पहली बड़ी अपडेट यह है कि रिजल्ट डेट में बदलाव हो चुका है। आज के दिन आपका रिजल्ट नहीं आएगा, कल होली हो जाएगी और हॉलीडे हो जाएगा, इस वजह से छुट्टियों के समय में आपका रिजल्ट जारी नहीं किया जाएगा। और इनके मुताबिक आपको बता दें कि 10 तारीख, 11 तारीख, 12, 13 तारीख से रिजल्ट आने शुरू होंगे। किसी भी डेट को रिजल्ट आने शुरू हो सकते हैं। अलग-अलग सर्कल्स के अलग-अलग दिन में रिजल्ट आएंगे। पहले रिजल्ट आएगा जहां पे कम लोगों ने आवेदन किया है, उसके बाद जितने ज़्यादा लोगों ने आवेदन किया, जहां की ज़्यादा वैकेंसीज हैं, उनके कहीं ना कहीं आपको बाद में रिजल्ट देखने को मिलेंगे। और ये अपडेट इन्होंने दिया है क्योंकि इनको पता लगा कि बच्चे परेशान हैं। चलिए मैं आपको एक छोटी सी अपडेट दिखाता हूं जो कि ट्विटर वेबसाइट से उठाया गया है।
तो अभी आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे साफ साफ बोला गया इंडिया पोस्ट के द्वारा ही तीन मिनट पहले का ही पोस्ट है, जी result would be made available soon. यानी किसी ने इनसे क्वेश्चन किया कि जो हमारा रिजल्ट है वो कब तक देखने को मिलेगा, तो इन्होंने साफ साफ बता दिया कि अवेलेबल सून यानी कुछ समय बाद, या कह सकते हैं कि दो तीन दिन बाद। इसको कुछ समय का मतलब आप लोग घंटे से भी लगा सकते हैं, दिन से भी लगा सकते हैं, हफ्ते में भी लगा सकते हैं। तो कुल मिला के बात यह है कि यहाँ पे इन्होंने कुछ भी क्लैरिफाई नहीं किया है। साथ में एक चीज़ और बोला है कि kindly visit the portal regularly for all update on result, यानी अपडेट को लेकर आप लोग जो है तो रिजल्ट को लेकर इनकी ऑफिशियल वेबसाइट में विजिट करते रहें, वहीं आपको सारी जानकारी मिलने वाली है। बाकी की जानकारी आपको ऑफिशियल वेबसाइट के माध्यम से ही मिलेंगी। चलिए ऑफिशियल वेबसाइट पे चल के कुछ जानकारी आपको देते हैं। तो दोस्तों वीडियो बनाने की ज़रूरत इसलिए पड़ती है क्योंकि आपको सही और सटीक जानकारी देना हमारा फ़र्ज है। हमको देखते हैं आप लोग, तभी हम लोग जो है तो वीडियो बनाते हैं। वीडियो में गलत जानकारी देना हमारा मकसद नहीं है। फरवरी के तीसरे चौथे हफ्ते में रिजल्ट आना था, उसके बाद रिजल्ट की डेट को बढ़ा के तीन मार्च किया गया, उसके बाद उसको बढ़ा के छः मार्च किया गया और जब छः मार्च का समय आया तो एक वीडियो जारी करी गई, उसके अंदर दो तीन चीज़ें बताई गई कि आपका रिजल्ट अभी जो है तो नहीं जारी किया जाएगा, कुछ समय बाद जारी किया जाएगा और सभी सर्कल का रिजल्ट इस बार अलग अलग देखने को मिलेगा। कहीं ना कहीं आपको ये बताया जा रहा है कि इस बार ज़्यादा गड़बड़ी नहीं होगी और जो सॉफ्टवेयर है वो लोडिंग जो है तो रिजल्ट बनाने में सक्षम नहीं है, इसलिए हमको अपडेट देना पड़ता है क्योंकि आप लोग बार बार जाके सर्च करेंगे, चैनल पे आएंगे कोई वीडियो आई कि नहीं रिजल्ट से रिलेटेड, तो रिजल्ट डेट में बदलाव हो चुका है। आप लोग जो है तो ज़्यादा परेशान ना हो क्योंकि कोई भी नई अपडेट आएगी आपको सबसे पहले जो है तो अपडेट हमारे चैनल के माध्यम से ही दिया जाएगा। अभी ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर देखें कोई भी अपडेट इन्होंने नहीं किया है, जबकि हम लोग सोच रहे थे कि होली से पहले आपको एक कम से कम एक मिनट की तो खुशखबरी मिल जाती, उससे आइडिया हो जाता किसका नाम आ रहा है किसका नहीं आ रहा है, क्या कट ऑफ इस बार जाने वाली है, तो सारा आइडिया लगा लेते, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। तो जब भी आपकी मेरिट आएगी आपको अपडेट दिया जाएगा हमारे चैनल के माध्यम से। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो में जो भी जानकारी आपको दी गई है समझ में आ गई होगी। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।